हेलो बच्चों, आज हम संधारित्र का नया लेक्चर स्टार्ट करने वाले हैं। पिछले लेक्चर में हमने ये चैप्टर स्टार्ट किया था, फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं कि लास्ट लेक्चर में हमने क्या क्या पढ़ा था। लास्ट लेक्चर में ने, हमने ये चैप्टर स्टार्ट किया था, वहाँ हमने देखा था संधारित्र के इंट्रोडक्शन के बारे में कि संधारित्र का यूज कहाँ होता है, क्यों इसका यूज करते हैं और क्या कारण है इसको यूज करने का। तो हमने देख लिया था कि डेली लाइफ में हमने फैन में इसका यूज होता है, कूलर में इसका यूज होता है, पानी भरने की मोटर में भी इसका यूज होता है। तो ये तो हमें समझ में आ गया था। फिर हमने देखा था कि इसका यूज क्यों करते हैं, तो हमें ये एक बात क्लियर हो गई थी कि जहां जहां हमें त्वरित धारा की आवश्यकता होती है, इंस्टेंट करंट की रिक्वायरमेंट होती है या इंस्टेंट एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, हम हर उस जगह संधारित्र का यूज करते हैं, क्योंकि ये अपने अंदर जितनी विद्युत ऊर्जा को संरक्षित रखता है, तुरंत ये अपनी पूरी की पूरी ऊर्जा एक साथ प्रवाहित करवा देता है, जिससे त्वरित धारा प्रवाहित होती है। तो त्वरित धारा के लिए हम इसका यूज करते हैं। फिर उसके बाद हमने कुछ परिभाषाओं के बारे में पढ़ा था, जैसे संधारित्र क्या होता है, इसके लिए धारिता क्या होती है, पराविद्युत सामर्थ्य क्या होता है, इन सब चीजों को हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था। उम्मीद है आपने रिवाइज भी किया होगा। फिर उसके बाद हमने देखा था कि अगर किसी चालक के ऊपर आवेश बढ़ाया जाए, आवेश का मान बढ़ाया जाए, तो उसके ऊपर विभव का मान भी बढ़ता जाता है। मतलब हमने समझा था कि Q समानुपाती होता है V के, और जैसे समानुपाती का चिन्ह हटाया था, एक नियतांक आया था जिसको हमने कहा था C, मतलब वही क्या थी, धारिता। तो फॉर्मूला बन गया था Q बराबर CV, तो C का फॉर्मूला हम लिख सकते थे C बराबर Q बटा V। अगर यहां पर V का मान एक पुट कर दिया जाए तो धारिता की हमने डेफिनेशन बना ली थी कि किसी चालक का या किसी संधारित्र का विभव एक वोल्ट से बढ़ाने के लिए जितने आवेश की आवश्यकता होती है वो उसकी धारिता कहलाती है। ये हमने पढ़ा था। फिर इसकी मदद से हमने एक गोलीय चालक की धारिता का सूत्र भी बना, कैलकुलेट किया था, डेरिवेशन किया था उसका, वो आया था C बराबर four pi epsilon naught R। इस सूत्र की मदद से हमने समझ लिया था कि जो धारिता है वो आसपास के माध्यम पर निर्भर कर रही है, क्योंकि माध्यम अगर परिवर्तित होगा तो उसके लिए परावैद्युतांक भी चेंज होगा और फॉर्मूले में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट के साथ एप्सिलॉन आर भी गुणा में आ जाएगा। तो माध्यम चेंज होने से भी धारिता चेंज होती है। अच्छा, अगर त्रिज्या चेंज हो जाएगी तो भी चेंज होगी। इसका मतलब जो धारिता है वो माध्यम पे निर्भर कर रही है, आकार पे निर्भर कर रही है और आकार पे निर्भर कर रही है और उसकी आकृति पर भी निर्भर कर रही है कि अगर गोले की जगह कोई और आकृति होती तो भी सूत्र कुछ और आता। इसका मतलब धारिता आकृति, आकार और माध्यम पे निर्भर करती है। फिर इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर किसी चालक को आवेशित किया जाएगा तो बाह्य बलों द्वारा कुछ कार्य किया जाता है। तो कार्य के तीन बेसिक फॉर्मूले आए थे बेटा, वहां पे हमने याद किए थे कौन कौन से फॉर्मूले थे, वो थे half C V square, Q square upon two C और हाफ क्यू वी. मैंने बोला था कि ये तीनों फॉर्मूले आपको अच्छे से याद करने हैं क्योंकि पूरे चैप्टर में इन फॉर्मूलों का कई बार यूज होने वाला है। तो हमने ये अच्छे से याद भी कर लिए थे। फिर इसके बाद पढ़ा था हमने पोटेंशियल एनर्जी के बारे में, मतलब स्थितिज ऊर्जा के बारे में। और स्थितिज ऊर्जा के बारे में हमें एक बात क्लियर थी कि विद्युत स्थिर विद्युत क्षेत्र एक अपना जो संरक्षी क्षेत्र है और संरक्षी क्षेत्र में बाह्य बलों द्वारा जितना भी कार्य किया जाता है वो उस क्षेत्र में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। तो स्थितिज ऊर्जा का सूत्र वही आने वाला है जो बाह्य बलों द्वारा किए गए कार्य का सूत्र आया था। इसका मतलब वही सूत्र होगा, वही तीन सूत्र यहाँ पर भी होंगे, half C V square, Q square by two C और हाफ क्यू वी. फिर हमने देखा था कि अगर गोलीय गोलीय चालक है तो वहां पर हम सी की जगह क्या भी रख सकते हैं, four pi epsilon naught R. तो हमारे पास एक और चौथा सूत्र बन गया था जिसको हमने बोला था K Q square by two R. तो गोलीय संधार गोलीय चालक के लिए हमारे पास चार फॉर्मूले बन गए थे, half C V square Q Q Q square by two C और हाफ क्यू वी, साथ में एक और था K Q square by two R. तो ये लास्ट क्लास में हम लोगों ने बेटा कुछ कुछ पढ़ा था और एक साथ में इसके साथ एक और बात क्लियर हो गई थी कि अगर बात की जाए किसी अगर बात की जाए पृथ्वी की, तो पृथ्वी की जो धारिता आई थी वो आई थी 711 माइक्रोफेरेड और हमने बोला था कि ये एक थ्योरेटिकल वैल्यू है, ये एक अपने सैद्धांतिक मान है और इसका प्रायोगिक अगर मान देखा जाए तो प्रायोगिक मान मिला था हमें अनंत, प्रायोगिक मान अनंत था और सैद्धांतिक मान था बेटा 711 माइक्रोफेरेड पृथ्वी के लिए और पृथ्वी की त्रिज्या थी 6400 किलोमीटर। ये हमने लास्ट क्लास में समझा था। अच्छा, सैद्धांतिक मान 711 माइक्रोफेरेड था मगर प्रायोगिक अनंत क्यों था? क्योंकि हमने बोला था पूरी पृथ्वी की स्टडी एक साथ नहीं की जा सकती है, इसलिए हम पूरी पृथ्वी का जो विभव है वो नियत मानते हैं और वो मानते हैं जीरो। अगर विभव जीरो मानेंगे तो उसकी धारिता कितनी मिलती है बेटा हमें? अनंत मिलती है। तो प्रायोगिक मान कितना होता है पृथ्वी की धारिता का? वो होता है अनंत और सैद्धांतिक मान मिला था 711 माइक्रोफेरेड। तो ये लास्ट क्लास में हमने ये कुछ कुछ बातें हमने पढ़ी थी। अब इस चैप्टर में हम आगे बढ़ रहे हैं और इन इसके साथ ही हम आगे बढ़ते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन में देखिए कहा गया है, बहुत इजी क्वेश्चन है, इसको आप खुद भी अटेम्प्ट करें, फटाफट से वीडियो को पॉज करें और क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना शुरू करें। इस क्वेश्चन में कहा गया है यदि किसी चालक की धारिता 10 माइक्रोकूलाम है तब उसे 5 माइक्रोकूलाम का आवेश देने के लिए किया गया कार्य बताइए। तो हमें क्या दिया है क्वेश्चन में? क्वेश्चन में हमें दिया है धारिता, वो है 10 माइक्रोफेरेड। 10 माइक्रोफेरेड मतलब 10 इंटू दस की घात माइनस छह, मतलब 10 की घात माइनस पांच फेरेड, ऐसा बोल सकते हैं हम। और क्या बोला है इसको, आवेश आपको कितना देना है? आवेश देना है आपको पांच माइक्रोकूलाम, पांच माइक्रोकूलाम बोले तो पांच इंटू दस की घात माइनस छह कूलाम, इतना आवेश देना है। कार्य कितना करना होगा? प्रारंभिक आवेश के बारे में कुछ नहीं कहा गया तो क्या मानेंगे? प्रारंभ में आवेश शून्य था। तो यहां पर अगर प्रारंभ में आवेश शून्य हो तो क्यू आवेश देने के लिए कार्य होता है Q square upon two C. बड़ा इजी सा क्वेश्चन है। चार्ज की वैल्यू आपको दे रखी है, धारिता की वैल्यू आपको दे रखी है, यहां पर पुट करेंगे तो आपके पास सॉल्व करने पे आंसर कुछ इस तरीके से आएगा। देखिए आवेश का मान है पांच इंटू दस की घात माइनस छह का square upon two into C, C की वैल्यू दस की घात माइनस पांच।
हमें सभी वैल्यूज को एसआई इकाई में ही रखना है, इस बात का ध्यान रखें। यहां पर ऊपर सॉल्व करने पे आएगा आपके पास पच्चीस इंटू दस की घात माइनस बारह बटा दस की घात माइनस पांच, सॉरी टू इंटू दस की घात माइनस पांच। तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं बारह पॉइंट पांच इंटू दस की घात माइनस सात। ये क्या है? कार्य है। सब हमने एसआई इकाई में रखा है तो कार्य भी एसआई इकाई में आएगा और कार्य की एसआई इकाई होती है जूल। तो आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं 1.25 point two five into ten to the power minus six joule, या फिर आप बोल सकते हैं 1.25 माइक्रोजूल, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये इस तरीके से क्वेश्चन आप कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं पहले, फेयर किस तरीके से किया जा सकता है इसका सॉल्यूशन नोट करने के लिए। धारिता आपको दे रखी दस इंटू दस की घात दस इंटू दस की घात माइनस छह, कार्य का सूत्र Q square upon two C रख दिया, आपके पास आ रहा है आंसर पांच बटा चार इंटू दस की घात माइनस छह। पांच बटा चार आप सोल्व करेंगे तो ये होगा one point two five into ten to the power minus six joule. यही हमारा आंसर आया था। बड़ा इजी क्वेश्चन था, इस तरीके से कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा संधारित्र का सिद्धांत। इस टॉपिक को बहुत आराम से समझना, एक एक बारीक से बारीक कंसेप्ट इसमें ध्यान देने लायक है। इससे आपको यह समझ में आएगा कि संधारित्र को बनाने के पीछे क्या लॉजिक लगाया गया, क्या सोचा गया कि संधारित्र इसी तरीके से बनाया जाए और क्यों इसी तरीके से बनाया गया। समझते हैं सबसे पहले जितना हमें ज्ञान है उसी से शुरू करेंगे। मान लीजिए सबसे पहले आप, आपके पास एक प्लेट है, चालक प्लेट है। कैसी प्लेट है? चालक प्लेट है। इस चालक प्लेट को आपने कुछ आवेश दे दिया, धनावेश, मान लीजिए क्यू आवेश दिया, तो जितना भी आप आवेश देंगे वो दोनों ही पृष्ठ पर जाएगा या फिर एक पृष्ठ पर रहेगा। ऑब्वियस सी बात है दोनों ही पृष्ठ पर जाएगा। आपने इसको क्यू आवेश दे दिया और मान लीजिए इसको अगर आपने क्यू आवेश दिया तो इसका विभव हो गया वी। कितना विभव हो गया? वी। अब आप क्या कर रहे हैं, अब आपसे बोला गया कि इस प्लेट के पास एक और प्लेट रख दी जाए, समांतर ही एक और प्लेट रख दी जाए, और वो जो दूसरी प्लेट है वो है उदासीन। तो हम क्या कर रहे हैं, स्टेप टू में हमने क्या किया, एक संधारित्र की, एक चालक प्लेट थी उसको कुछ आवेश दिया था, उसके पास में हमने एक उदासीन चालक प्लेट को रख दिया। अब जैसे ही उदासीन चालक प्लेट को रखूंगा, ध्यान से देखिएगा आप, भाई ये जो पहले से प्लेट थी इसके पास तो आवेश था ही, क्यू आवेश, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अगर एक आवेशित प्लेट के सामने एक उदासीन प्लेट को रखा जाए तो आपने स्थिर वैद्युतिकी में पढ़ा होगा, वहां पर प्रेरण होगा।
प्रेरण क्यों होगा? क्योंकि इस पर जो आवेश है वो दूसरी प्लेट में जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है उन्हें अपनी ओर आकर्षित करेगा। तो इलेक्ट्रॉनों को आकर्षित करेगा तो इस पृष्ठ पर इलेक्ट्रॉनों का जो घनत्व है वो बढ़ जाएगा, तो इस प्लेट, इस पृष्ठ पर ऋणावेश की वृद्धि हो जाएगी और पीछे वाली पृष्ठ पर धनावेश की वृद्धि होगी, क्योंकि पीछे की पृष्ठ से इलेक्ट्रॉनों का घनत्व कम हो जाएगा। तो हम बोल सकते हैं कि दूसरी जो प्लेट है उस पर इस तरीके से प्रेरण होगा। अभी भी ये प्लेट उदासीन है और ये प्लेट आवेशित है। अब यहाँ पर देखिए, ये एक पृष्ठ पर ऋणावेश आ जाएगा और एक पृष्ठ पर धनावेश आ जाएगा। अब इस प्लेट का विभव पहले कितना था? V था। अब इस प्लेट का विभव कितना होगा उसे समझते हैं। पहले इस प्लेट पे आवेश था Q, इस प्लेट का खुद के आवेश के कारण, मतलब Q आवेश के कारण विभव था V। अभी भी इस प्लेट का खुद के आवेश के कारण, मतलब Q आवेश के कारण विभव V ही होगा। मगर सामने देखिए नेगेटिव चार्ज भी है, ऋणावेश भी है, धनावेश भी है, तो इस ऋणावेश के कारण भी कुछ विभव आएगा और इस धनावेश के कारण भी इस प्लेट पर कुछ विभव होगा। आपने स्थिर वैद्युतिकी में पढ़ा होगा कि जब भी आपको विभव कैलकुलेट करना है, आसपास उपस्थित सभी आवेशों के कारण विभव आप कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं इस प्लेट का खुद की वजह से, खुद के आवेश की वजह से विभव है भी, पहले भी उतना ही था। इस ऋणावेश की वजह से विभव होगा ऋणात्मक। मैं मान लेता हूँ नेगेटिव, तो हम बोल देंगे वी नेगेटिव, ऋणात्मक विभव था इसलिए हमने घटा दिया। इस धनावेश की वजह से इस प्लेट पर धनात्मक विभव होगा, उसे हम बोल देंगे वी पॉजिटिव, तो वो वापस से जुड़ जाएगा कुछ इस तरीके से। तो पहले विभव था V, तो हम बोल देंगे अब हो गया विभव V dash. कोई प्रॉब्लम नहीं है, इजी कंसेप्ट है, दोबारा समझिए। प्लेट पे पहले चार्ज था Q, तो खुद के चार्ज के कारण इस प्लेट का विभव था V। अब इस प्लेट पर चार्ज है Q, तो खुद के कारण तो अभी भी V ही होगा। सामने एक पृष्ठ है ऋणावेश की, तो ऋणावेश के कारण ऋणात्मक विभव होगा, तो हमने कुछ घटा दिया। धनात्मक प्लेट के, धनात्मक पृष्ठ के कारण विभव होगा धनात्मक, तो हमने कुछ जोड़ दिया। अब मुझे एक बात बताइए, ऋणात्मक विभव का मान, मतलब हम बोलते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू के बारे में बात कर रहे हैं, ऋणात्मक विभव का प्रभाव ज्यादा होगा या धनात्मक विभव का प्रभाव ज्यादा होगा? हम बोल सकते हैं कि ऋणात्मक पृष्ठ की दूरी धनात्मक पृष्ठ से कम है। जैसे आप देख सकते हैं इन दोनों के बीच की दूरी है मान लीजिए R1 और धनात्मक पृष्ठ की दूरी है R2। तो आप जानते हैं R1 का मान R2 से कम है, तो हम बोल सकते हैं ऋणात्मक पृष्ठ पास है, इसलिए ऋणात्मक पृष्ठ के विभव का प्रभाव ज्यादा होगा। धनात्मक पृष्ठ दूर है तो धनात्मक पृष्ठ के विभव का प्रभाव कम होगा। या फिर आप ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए पहले इसका खुद का विभव था 100, इसमें से जो ऋणात्मक विभव था वो था 99 या फिर 95, तो आप बोल सकते हैं कि ऋणात्मक विभव था 95, तो आपने 95 माइनस कर दिया, और जो धनात्मक विभव था उसका प्रभाव इससे तो कम ही होगा, तो मान लेते हैं धनात्मक विभव था 94, तो आपने 94 वापस से जोड़ दिया। अगर अब आपसे पूछा जाए कि कुल विभव कितना हुआ, कुल विभव अब देखिए 100 में से 95 आप माइनस करेंगे और 94 वापस से ऐड करेंगे, तो अब क्या मिलेगा आपको? अब आपको मिल जाएगा 99। मतलब पहले विभव था अगर 100 तो अब विभव है 99, तो विभव पहले से कुछ तो कम हुआ, उतना तो नहीं है जितना पहले था, बहुत कम नहीं हुआ, थोड़ा सा कम हुआ, मगर कम तो हुआ। तो अब यहाँ पे साइंटिस्टों के दिमाग में क्या आया होगा, उन्होंने बोला कि भाई इस प्लेट के साथ तो पहले भी क्यू आवेश था, अभी भी क्यू आवेश है, इस प्लेट के आवेश के कारण खुद का विभव पहले भी वी था, अभी भी वी है, तो इस प्लेट की जो हमने आकार है वो भी चेंज नहीं किया और मीडियम भी, आसपास का माध्यम भी चेंज नहीं किया, फिर भी इसका विभव कम हो गया। विभव कम हो गया तो अगर इसकी धारिता आपसे पूछी जाए, पहले थी सी, तो पहले जो धारिता थी वो हम बोल सकते हैं पहले धारिता थी क्यू अपॉन वी, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है भाई, धारिता का सूत्र पड़ा था क्यू अपॉन वी, तो पहले धारिता थी क्यू अपॉन वी, अब कितनी हो गई होगी धारिता, देखते हैं एक बार, फटाफट से एक बार देख लेते हैं, फिर वापस से एक बार रिवाइज करवाऊँगा आपको। अभी we dash हो गया विभव V minus V negative plus V positive, तो अब जो धारिता होगी वो हो गई होगी सी डैश, और सी डैश का मान आप लिखेंगे, आवेश तो अभी भी क्यू ही है और विभव अब कितना है, विभव है वी डैश, और वी डैश का मान हम बोल सकते हैं कि वी डैश का मान वी से तो कम है और वी डैश का मान वी से कम है, इसका मतलब सी डैश का मान सी से ज्यादा ही होगा। तो यहाँ पे आप समझ पा रहे हैं कि हमने इस प्लेट के साथ कोई चेंजेस नहीं किए, बस पास में एक, एक और उदासीन प्लेट को रख दिया, उस वजह से इस प्लेट का जो की जो धारिता है वो बढ़ गई। क्या कारण रहा धारिता बढ़ने का? इसका आवेश तो नियत था मगर विभव थोड़ा सा कम हो गया, इसलिए धारिता थोड़ी सी बढ़ गई, बहुत ज्यादा नहीं बढ़ी, थोड़ी सी बढ़ी। तो साइंटिस्टों को क्या आइडिया आया होगा, यार ये तो बहुत बढ़िया बात है, कुछ किए बिना साथ में हमने एक और उदासीन प्लेट रख दिया तो इसकी धारिता बढ़ने लगी। अब फिर इसके ऊपर और एनालाइज किया कि धारिता बढ़ने का कारण क्या है, तो हमें समझ में आया धारिता का बढ़ने का कारण है विभव का कम होना, धारिता बढ़ेगी।
विभव कम क्यों हो रहा है? इस ऋणावेश के कारण। विभव बढ़ क्यों रहा है? इस धनावेश के कारण। ज़्यादा कम हो रहा है, कम बढ़ रहा है। ज़्यादा कम हो रहा है, कम बढ़ रहा है। पंचानवे घट रहा है, चौरानवे बढ़ रहा है, इसलिए एक कम हुआ। समझ में आ रही है ना बात? तो साइंटिस्टों के क्या समझ में आया कि अगर ये धनावेश नहीं होता तो केवल विभव घटता, बढ़ता नहीं। तो विभव और ज़्यादा घट जाता, और ज़्यादा घट जाता तो धारिता और ज़्यादा बढ़ जाती। तो अब आगे क्या किया गया होगा? इस धनावेश को भगा दिया गया होगा। तो सोचो क्या कर सकते हैं हम। आपने स्थिर विद्युत की में भी पढ़ा है ये सब। वापस से बना रहा हूँ ये दोनों प्लेटें। इस प्लेट पर तो आवेश है अपना प्लस क्यू, इस तरीके से। इस प्लेट पे आवेश अपना माइनस क्यू, इस तरीके से बना रहा हूँ। दो मिनट के लिए समझिए। चलिए ये दोनों तरफ़ बना लीजिए थोड़ी देर के लिए। अब हमने क्या किया, इस हमें इस धनावेश को गायब करना है। तो देखिए इस प्लेट पर धनावेश, उस प्लेट पर धनावेश, वो दोनों धनावेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। इस प्लेट का धनावेश उस प्लेट के ऋणावेश को आकर्षित करेगा। तो इस ऋणावेश को तो हम बोलते हैं बंधित आवेश, मतलब बंधा हुआ है इसके साथ। और इस धनावेश को हम कहते हैं मुक्त आवेश, मतलब ये मुक्त है जाने के लिए। तो ये जा क्यों नहीं रहा? ये इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि बाहर का माध्यम कुचालक है, बाहर के माध्यम में प्रवाहित नहीं हो सकता। तो हमने क्या किया, इसको एक रास्ता प्रोवाइड, प्रोवाइड करवा दिया। रास्ता कैसे प्रोवाइड करवाया? हमने इसको भूसंपर्कित कर दिया। भूसंपर्कित अगर यहाँ से कर दिया जाए तो देखिए क्या होगा। भूसंपर्कित कर दिया जाए तो इसको एक चालक रास्ता मिल गया। तो अब जितना भी यहाँ पर धनावेश था वो जाने के लिए तैयार था, तो कहाँ चला जाएगा? ये पृथ्वी में चला जाएगा। अब आपसे पूछा जाए कि इस प्लेट पे इस तरफ कितना आवेश होगा, तो हम बोल देंगे शून्य आवेश होगा। इस प्लेट पे प्लस क्यू था तो इस प्लेट पे कितना आपके प्रेरित हो गया होगा? माइनस क्यू, जो कि इस सतह पे ही होगा। अब माइनस क्यू के सामने पूरा का पूरा प्लस क्यू आ चुका होगा। भाई माइनस क्यू प्लस क्यू को ही तो आकर्षित करेगा। तो अब आप क्या कर देखेंगे कि इधर का जो धनावेश था ये भी आकर्षित होकर इस सतह पर चला गया होगा। तो जो विद्युत क्षेत्र होगा वो दोनों प्लेटों के बीच में इस तरीके से उपस्थित होगा। यहाँ पर विद्युत क्षेत्र कितना होगा? शून्य। यहाँ भी विद्युत क्षेत्र कितना होगा? शून्य। अब आपसे पूछा जाए कि इस प्लेट का विभव अब कितना है, तो आप बोल सकते हैं अब हो गया होगा मान लीजिए V double dash. V double dash क्यों? क्योंकि खुद के प्लस क्यू आवेश के कारण तो विभव वी था पहले, अभी भी वी है क्योंकि आवेश अभी खुद पर सेम है, पहले के बराबर ही है। इस ऋणावेश के कारण कितना होगा? वो हो गया होगा माइनस वी डैश. अब धनावेश है ही नहीं तो कुछ जुड़ेगा क्या? नहीं जुड़ेगा। इसका मतलब आप बोल सकते हैं कि जो आप वी डबल डैश है इसका मान वी डैश से भी कम है और वी डैश का मान वी से भी कम है। इसका मतलब जो सी डबल डैश होगा C double dash का मान सी डैश से ज़्यादा होगा और सी डैश का मान सी से ज़्यादा था। इसका मतलब सबसे ज़्यादा धारिता आपको इस केस में मिल रही है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर संधारित्र बनाना है तो आप चाहेंगे धारिता ज़्यादा से ज़्यादा हो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप ऊर्जा संचित कर पाए। और ज़्यादा से ज़्यादा ऊर्जा संचित कब होगी? धारिता ज़्यादा होने पे। और धारिता ज़्यादा कब है? जब दो समांतर प्लेटों को आमने सामने रखा जाए और दोनों पर आवेश परिमाण में समान तथा तथा स्वभाव में विपरीत हो। मतलब एक पर प्लस क्यू आवेश हो तो दूसरे पर माइनस क्यू आवेश हो, दोनों पर समान एवं विपरीत आवेश होने चाहिए। उस केस में धारिता सबसे ज्यादा आपको मिलेगी और धारिता सबसे ज्यादा होगी तो उसमें ऊर्जा भी आप सबसे ज्यादा स्टोर कर सकते हैं। तो यही एक संधारित्र का सिद्धांत है। इस तरीके से संधारित्र बनाया गया। चलिए इसको फेयर फॉर्म में समझते हैं कि किस तरीके से इसको नोट किया जाएगा नोट्स के अंदर, तो उसको समझते हैं। ये आपको बेसिक कंसेप्ट समझ में आना चाहिए था। चलिए इसको दोबारा एक बार रिवाइज करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने एक प्लेट ले ली है एम, इस प्लेट को आवेश दे दिया है क्यू, दोनों सतह पर आ गया आवेश। तो यहाँ पर यही लिखा हुआ है, यह इस तथ्य पर आधारित है, संधारित्र का सिद्धांत इस तथ्य पर आधारित है कि धारिता को विभव घटाकर और आवेश को नियत रखते नियत रखते हुए बढ़ाया जा सकता है। माना एक चालक प्लेट एम है जिसको आवेश क्यू दिया गया है, जिससे इसका विभव बढ़कर V हो जाता है, तो इसकी धारिता कितनी होगी? इसकी धारिता होगी Q upon V। ये हमने पढ़ लिया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगली स्लाइड में लिखा हुआ है, चित्र में दर्शाए अनुसार एक समरूप चालक प्लेट N M के समांतर इस प्रकार रखी गई है कि प्लेट N पर आवेश प्रेरित हो जाता है। प्लेट N पर प्रेरित ऋणात्मक आवेश के कारण M पर विभव V ऋणात्मक होगा और N पर प्रेरित धनात्मक आवेश के कारण M पर विभव V धनात्मक होगा। तब इसके ऊपर जो विभव होगा वो कितना हो जाएगा? V dash हमने देखा था, और V dash का मान है V धनात्मक आवेश के कारण जुड़ जाएगा, ऋणात्मक आवेश के कारण घट जाएगा। और आपको पता है कि V dash का मान V से कम है, क्योंकि धनात्मक प्रेरित आवेश की तुलना में ऋणात्मक प्रेरित आवेश M plate के अधिक पास है। ऋणात्मक आवेश M plate के अधिक पास है, इसलिए ज्यादा विभव घट रहा है और कम जुड़ रहा है, इसलिए हम बोल रहे हैं कि V dash का मान V से कम है। अब देखिए आप आगे समझिए, V dash का मान V से कम है, इसलिए हम बोल सकते हैं C dash का मान C से ज्यादा होगा। यदि N plate के बाह्य पृष्ठ को भूसंपर्कित कर दिया जाए, देखिए बाह्य प्लेट को हम भूसंपर्कित कर रहे हैं तो इससे क्या होगा, ये बाहर जो धनात्मक आवेश थे ये कहां चला गया होगा, पृथ्वी के अंदर चला गया होगा, और इस प्लेट का जो विभव है वो हो गया होगा V double dash, और उसको आप लिख सकते हो V minus V negative.
पहले जो विभव था वो था V dash. V dash को आप लिख सकते थे V plus V positive minus V negative, इस तरीके से, यही हमने पढ़ा था। अब यहां पर देखिए, जो अब धारिता होगी वो हो गई होगी सी डबल डैश, क्योंकि we dash का मान we dash से, वी डबल डैश का मान we dash से भी कम है, इसलिए सी डैश का मान सी डबल डैश का मान सी से बहुत ज्यादा होगा। यहां पर देखिए, यदि एक समरूप भूसंपर्कित चालक प्लेट को एक आवेशित चालक प्लेट के समीप रख दिया जाए तो आवेशित चालक प्लेट की धारिता में वृद्धि हो जाती है। यही समांतर प्लेट संधारित्र का सिद्धांत। तो समांतर प्लेट संधारित्र का सिद्धांत क्या समझ में आया कि अगर एक चालक आवेशित प्लेट के सामने एक भूसंपर्कित कुचालक प्लेट को रख दिया जाए तो क्या होगा, इस पर प्रेरण होगा, तो इस पर प्लस क्यू था तो इस पर माइनस क्यू आ जाएगा और इसका जो धारिता है वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। यही समांतर प्लेट संधारित्र का सिद्धांत है। या फिर इसकी जगह आप ऐसे भी बोल सकते हैं, यदि दो समान परिमाण एवं विपरीत आवेशों की सम-, प्लेटों को परस्पर समांतर रख दिया जाए तो उस निकाय की जो धारिता है वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। इसे भी हम समांतर प्लेट संधारित्र का सिद्धांत कह सकते हैं। तो उम्मीद है ये सिद्धांत आपको समझ में आया होगा। तो आज के बाद जब भी हमारे पास समांतर प्लेट संधारित्र होगा, एक प्लेट पे प्लस क्यू आवेश मिलेगा और आपको दूसरी प्लेट पे माइनस क्यू आवेश मिलेगा, और इसके जो विद्युत क्षेत्र होगा वो दोनों प्लेटों के बीच में ही होगा, बाहर विद्युत क्षेत्र शून्य होगा। तो यही समांतर प्लेट संधारित्र बनता है। अगर आपसे पूछा जाए कि समांतर प्लेट संधारित्र पे कुल आवेश कितना होता है तो हम बोलेंगे शून्य, क्योंकि प्लस क्यू भी होता है माइनस क्यू भी होता है। कुल आवेश कितना होता है संधारित्र का? शून्य होता है। इसका ध्यान रखें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं गोलीय संधारित्र के बारे में। अब समांतर प्लेट संधारित्र में हमारे पास दो प्लेटें थी, एक पे प्लस क्यू आवेश था, एक पे माइनस क्यू आवेश था। तो हमने जो विद्युत क्षेत्र था वो दोनों प्लेटों के बीच में संचित कर लिया था। अब हम बना रहे हैं गोलीय संधारित्र। समांतर प्लेट संधारित्र को समांतर प्लेट संधारित्र क्यों कहा गया, कभी सोचा है क्या? क्योंकि दो प्लेटें समांतर थी, इसका शिप समांतर प्लेट संधारित्र नाम दे दिया हमने। अब गोलीय संधारित्र को गोलीय संधारित्र क्यों कहा गया? क्योंकि इसमें दो गोले होंगे, दोनों चालक गोले होंगे और दोनों सकेंद्रीय गोले होंगे, इसलिए हम एक संधारित्र बनाएंगे गोलीय आकार का, उसका नाम दे दिया गोलीय संधारित्र। अब देखिए यहां पर हमारे पास दो गोलीय हैं। अब दो गो, अब दोनों प्लेटों में हमने एक प्लेट को भूसंपर्कित किया था, तो यहां पर दो गोले हैं तो हमारे पास दो केस बन सकते हैं। जब बाह्य गोला भूसंपर्कित हो, या फिर एक और केस क्या बन सकता है, अगर अंदर वाले गोले को भूसंपर्कित कर दिया जाए। तो हम सबसे पहले केस वन पढ़ रहे हैं, जब बाह्य गोला भूसंपर्कित होगा तब क्या होगा। देखिए सबसे पहले कुछ इस तरीके का केस आपको देखने को मिलेगा। यहां हमारे पास दो गोले हैं, अंदर वाले गोले की त्रिज्या है ए और बाह्य गोले की त्रिज्या है बी। अब बाहर वाले गोले को आपने कर दिया भूसंपर्कित, आपने बाहर वाले को कर दिया भूसंपर्कित, तो आवेश किसको दिया? अंदर वाले को। कितना? क्यू आवेश दिया। ध्यान से समझिएगा आप।
वहाँ पे दो प्लेटें थी तो एक प्लेट को आवेश दिया था, दूसरी को हमने भूसंपर्कित कर दिया था। यहाँ दो गोले हैं, एक को आवेश दिया तो दूसरे को हमने भूसंपर्कित कर दिया। किसको भूसंपर्कित किया? बाहर वाले को। अब यहाँ पे हमें इसकी धारिता निकालनी है। धारिता का सूत्र होता है क्यू अपॉन वी, या फिर आपको याद हो मैंने निकाय के लिए समझाया था क्यू अपॉन डेल्टा वी लिख सकते हैं। डेल्टा वी मतलब दोनों गोलों का विभवांतर। तो अगर हम विभवांतर निकाल लें, डेल्टा वी निकाल लें, क्यू हमें दिया हुआ है तो क्यू अपॉन डेल्टा वी करेंगे तो हम इसकी धारिता मिल जाएगी। हर बार धारिता निकालने का एक ही तरीका होगा, क्यू अपॉन डेल्टा वी। देखिए अब डेल्टा वी कैसे निकालेंगे। हमें पता है बाह्य गोला भूसंपर्कित है, बाह्य गोला भूसंपर्कित है तो आप सीधे सीधे बोल सकते हैं वी आउट इक्वल टू होगा जीरो। इसमें कोई कष्ट नहीं होना चाहिए। स्थिर विद्युत की में आपने पढ़ा है, जब भी किसी चालक को भूसंपर्कित किया जाता है तो उसका विभव निश्चित तौर पर शून्य होगा, हमेशा शून्य होगा चालक को अगर भूसंपर्कित कर दिया तो। मैं मान लेता हूँ मैंने अंदर वाले को आवेश दिया क्यू, बाहर वाले को मैंने कोई आवेश नहीं दिया, मगर अंदर वाले आवेश के कारण बाहर वाले गोले के ऊपर कुछ ना कुछ आवेश प्रेरित होगा, और प्रेरित होगा तो मुझे पता नहीं है कितना होगा, तो मैं मान लेता हूँ क्यू डैश प्रेरित होगा। क्यू डैश का मान मैं कैलकुलेट कर लूँगा। तो देखिए किस तरीके से कर सकते हैं। हमें एक, एक बात पता है कि बाहर वाले गोले का विभव शून्य है। अब बाहर वाले गोले का विभव इस क्यू आवेश की वजह से पूछा जाए तो कितना होगा? इस क्यू आवेश की वजह से बाहर वाले गोले का विभव होगा के क्यू अपॉन बी, क्योंकि इसकी रेडियस बी है। अच्छा, खुद के आवेश के कारण विभव कितना होगा? खुद के आवेश के कारण होगा विभव के क्यू डैश अपॉन बी। अच्छा, आपसे पूछा जाए बाहर वाले गोले का कुल विभव कितना होगा, तो आप बोल सकते हो we out equal to Q के कारण के Q upon B, Q dash के कारण plus K Q dash upon B. अच्छा, कुल कितना होगा? कंसेप्ट से हमें पता है शून्य। अगर इसको सॉल्व किया जाएगा, के अपॉन बी कॉमन आके जीरो में चला जाएगा, तो आप यहाँ से बोल सकते हैं कि क्यू डैश का मान मिलेगा आपको माइनस क्यू के बराबर। इसका मतलब बाह्य गोले पे कितना आवेश प्रेरित हो गया? बाह्य गोले पे माइनस क्यू आवेश प्रेरित हो गया, हम ऐसा बोल सकते हैं। आप समझ भी सकते हैं कि अंदर वाले पे प्लस क्यू आवेश था, अंदर वाले पे प्लस क्यू आवेश था, कुछ इस तरीके से मान लीजिए, तो बाहर वाले पे माइनस क्यू प्रेरित होगा और जो प्लस क्यू बाहर गया होगा वो चला गया होगा पृथ्वी में। तो जो विद्युत क्षेत्र होगा वो दोनों गोलों के बीच में ही होगा। इसका मतलब दोनों गोलों के बीच में विद्युत क्षेत्र यहाँ पे संचित होगा इस तरह के एक संधारित्र में। इसकी हमें धारिता निकालनी है।
अब देखिए, हमें पता है बाहर वाले गोले का विभव तो शून्य है, अंदर वाले का विभव कैलकुलेट कर लिया जाए तो दोनों का विभवांतर वही होगा जो अंदर वाले का विभव होगा, क्योंकि V in minus V out आप करेंगे, V in minus V out करेंगे, V out तो जीरो है, तो जो V in होगा वही डेल्टा V होगा। तो हम V in calculate कर लें, मतलब अंदर वाले गोले का विभव कैलकुलेट कर लेते हैं। चलिए ट्राई करते हैं। अंदर वाले गोले का विभव खुद के आवेश के कारण, मतलब प्लस क्यू के कारण कितना होगा, वो होगा के क्यू अपॉन ए, क्योंकि उसकी त्रिज्या ए है। अच्छा, माइनस क्यू के कारण कितना होगा, क्योंकि बाहर माइनस क्यू आया है ना, तो माइनस क्यू के कारण कितना होगा? आपको पता है कि खोखले गोले में अंदर विभव वही होता है जो सतह पे होता है, तो माइनस क्यू के कारण अंदर विभव वही होगा जो खुद की पृष्ठ पे है, तो माइनस क्यू के कारण विभव कितना होगा, माइनस के क्यू अपॉन पृष्ठ पे कितना था, बी, तो अंदर भी उतना ही होगा। तो अंदर वाले का कुल विभव आपको मिल गया, ये आप लिख सकते हैं के क्यू ब्रैकेट में B minus A upon A B, ये आपको वी इन मिल गया। तो आप बोल सकते हैं कि डेल्टा वी की वैल्यू भी वी इन के बराबर ही होगी, बोल सकते हैं ना। तो हम यहां पर बोल सकते हैं कि भाई सी इक्वल टू होगा क्यू अपॉन डेल्टा वी, और डेल्टा वी की वैल्यू वी इन के बराबर है, तो आप लिख सकते हैं Q upon V in. V in की वैल्यू पुट कीजिए, क्यू अपॉन वी इन की वैल्यू क्या है, के क्यू, यहां आ जाएगा V B minus A upon A B, Q से क्यू कैंसिल हो जाएगा, के की वैल्यू होगी one upon four pi epsilon naught, तो फोर पाई एप्सिलॉन नॉट ऊपर जाएगा, ये ए बी भी ऊपर चला जाएगा, अपॉन बी माइनस ए। याद रखना है इस फॉर्मूले को, भूलना नहीं है भाई, कि गोलीय संधारित्र में जब बाह्य गोला भूसंपर्कित हो, उस केस में उस गोलीय संधारित्र की धारिता का सूत्र क्या होता है, वो होता है four pi epsilon naught A B upon B minus A. A क्या है यहां पर, ए है अंदर वाले गोले की त्रिज्या, बी क्या है, बी है बाह्य गोले की त्रिज्या। कुछ कुछ पहले जैसा है, आपने जब एकल गोला देखा था, सिंगल चालक गोला था, उसके लिए धारिता का सूत्र था four pi epsilon naught R, बस यहां पे आर की जगह क्या आ रहा है, A B upon B minus A, वही बात है। फॉर्मूला याद रखना भी इजी है, कोई टफ नहीं है। एक और बात ध्यान रखें कि जितना भी विद्युत क्षेत्र है वो दोनों गोलों के बीच में होगा। बाहर विद्युत, बाहर आवेश कितना है, बाहर आवेश शून्य है, तो बाहर विद्युत क्षेत्र भी, बाहर विद्युत क्षेत्र भी शून्य ही होगा। बाहर विद्युत क्षेत्र कितना होगा, शून्य। अच्छा, अंदर विद्युत क्षेत्र कितना होगा, अंदर भी शून्य होगा। पूरा का पूरा विद्युत क्षेत्र कहां होगा, दोनों गोलों के बीच में। तो हम इस तरीके से इसको समझ सकते हैं। चलिए इसको थोड़ा फेयर समझते हैं, नोट किस तरीके से करेंगे देखिए ध्यान से दोबारा।
ये हमारे पास सिस्टम है इस तरीके से। अब हमने बोल दिया बाह्य गोले का विभव जीरो है, क्यू के कारण K Q upon B, Q dash के कारण K Q dash upon B equal to zero. तो यहाँ से हमें क्यू डैश की वैल्यू मिल जाएगी Q dash equal to minus Q. फिर हमने देखा कि पूरा का पूरा सिस्टम कुछ इस तरीके से बन गया, अंदर वाले पे प्लस क्यू, बाहर वाले पे माइनस क्यू, तो पूरा का पूरा विद्युत क्षेत्र दोनों के बीच में ही होगा। ये हमने सब पढ़ लिया है, समझ में आ गया है, बस नोट करने के लिए बता रहा हूं। इस तरीके से आप फेयर नोट कर सकते हैं। अब यहां से हम अंदर वाले का विभव लिख सकते हैं। अंदर वाले का विभव क्यू आवेश के कारण होगा के क्यू अपॉन ए, और क्यू डैश के कारण मतलब माइनस क्यू के कारण होगा minus K Q upon B, क्योंकि अंदर विभव वही होता है जो पृष्ठ पर होता है। ये विद्युत, स्थिर वैद्युत की में आपने पढ़ा होगा। इस वजह से हमने निकाल लिया कि अंदर वाले का विभव होगा क्यू अपॉन के की वैल्यू रख दी one upon four pi epsilon naught B minus A upon A B. अगर हम फॉर्मूला रख दें C equal to Q upon V delta V, delta V की जगह आप वी इन भी रख सकते हैं क्योंकि दोनों का विभवांतर वी इन के बराबर होगा। बाह्य का विभव शून्य है, इसलिए हम बोल सकते हैं कि जो आपके पास धारिता का सूत्र आएगा वो आएगा four pi epsilon naught A B upon B minus A. ये फॉर्मूला आपको अच्छे से याद रखना है, भूलना नहीं है इस फॉर्मूले को। इसी तरीके से अब एक और फॉर्मूला आने वाला है। अभी हमने किस गोले को भूसंपर्कित किया? बाह्य गोले को। अब हम किसको करेंगे? अंदर वाले गोले को भूसंपर्कित कर देंगे। तो दो फॉर्मूले आपको इसमें देखने को मिलेंगे, दो केस इसमें बन सकते हैं, दोनों हम कवर करेंगे। चलिए सेकंड केस पे आते हैं। सेकंड केस क्या है? जब आंतरिक गोला भूसंपर्कित हो, जब आंतरिक गोला भूसंपर्कित होगा तो इसको कुछ इस तरीके का केस आपको देखने को मिल जाएगा। यहां पर अब क्या करेंगे? अंदर वाले गोले को करेंगे भूसंपर्कित, आवेश किसको देंगे? बाहर वाले गोले को। बाहर वाले गोले को दे दिया मैंने क्यू आवेश और अंदर वाले को दिया मैंने क्यू, अंदर वाले को मैंने कोई आवेश नहीं दिया। तो अंदर वाले का विभव कितना होगा अगर उसको भूसंपर्कित कर दिया जाए तो? हम बोल सकते हैं अंदर वाले का विभव होगा डेफिनेटली जीरो। अब जब हमने भूसंपर्कित किया है तो हो सकता है पृथ्वी से कुछ आवेश आ जाए अंदर वाले गोले पे, हो सकता है ना आए, हमें पता नहीं है कि आएगा या नहीं आएगा। तो हम मान लेते हैं कि क्यू डैश आवेश आ गया, नहीं आया होगा तो क्यू डैश का मान अपने आप मिल जाएगा जीरो, धनात्मक आया होगा तो धनात्मक मिल जाएगा, ऋणात्मक आया होगा तो ऋणात्मक मिल जाएगा। तो हमने सिर्फ मान लिया कि पृथ्वी से अंदर वाले गोले पे कितना आवेश आ गया, क्यू डैश। एक और बात क्या पता है कि हमें एक और बात पता है कि जो अंदर वाले गोले का विभव है वो जीरो है। अब यहां बताइए अंदर वाले गोले का विभव क्यू डैश की वजह से भी होगा और क्यू की वजह से भी होगा। तो मैं लिख सकता हूं कि अंदर वाले गोले का विभव के क्यू डैश की वजह से होगा K Q dash upon A, बाहर वाले गोले की वजह से, क्यू की वजह से के क्यू अपॉन बी। और कुल विभव कितना होगा, भूसंपर्कित है इसलिए कुल विभव होगा जीरो। के तो कॉमन आके जीरो में चला जाएगा। तो अगर इसको आप सोल्व करेंगे तो देखिए क्यू डैश का मान आपको मिलेगा minus A upon B into Q. Solve करके देखिए, इसका मतलब अंदर वाले गोले पे ऋणावेश आ रहा है। अब ये ऋणावेश कहां से आ रहा है? पृथ्वी से। ध्यान से समझिए, ये ऋणावेश कहां से आ रहा है? पृथ्वी से। प्रेरण की वजह से आ रहा है क्या? प्रेरण से नहीं आ रहा है। आपने पढ़ा होगा प्रेरण हमेशा वस्तु के बाहर होता है, अंदर नहीं होता। तो अंदर प्रेरण तो नहीं हो रहा, ये आवेश आ रहा है पृथ्वी से। अच्छा, पृथ्वी से क्यों आ रहा है? अरे अगर पृथ्वी से नहीं आता तो ये वाली टर्म होती क्या? ये टर्म नहीं होती तो विभव शून्य होता क्या? नहीं होता। हमने पढ़ा है किसी चालक को अगर पृथ्वी से जोड़ दिया जाए तो उस चालक का विभव हमेशा शून्य होगा, हमेशा शून्य होगा। और उस विभव को शून्य करने के लिए पृथ्वी आवेश दे भी सकती है, ले भी सकती है। तो पृथ्वी कुछ भी करके क्या कर देगी? विभव शून्य कर देगी। विभव शून्य करने के लिए पृथ्वी ने क्या किया? क्यू डैश आवेश को दे दिया। तो अंदर वाले को दे दिया क्यू डैश आवेश, तभी इसका विभव क्या हो गया? शून्य हो गया। समझ में आ रही है बात? क्यू डैश आवेश क्यों दिया पृथ्वी ने? ताकि इस अंदर वाले गोले का विभव शून्य हो जाए। अब यहां से तो बहुत इजी कंसेप्ट निकल जाएगा, अंदर वाले का विभव शून्य है, बाहर वाले का कैलकुलेट कर लो, दोनों का विभवांतर बाहर वाले के विभव के बराबर ही होगा। चलिए फटाफट से कैलकुलेट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। क्या बाहर वाले गोले का विभव कितना होगा? बाहर वाले विभव का गोल, अ, बाहर वाले गोले का विभव क्यू डैश के कारण भी होगा और क्यू के कारण भी होगा। क्यू डैश के कारण कितना होगा? <coughs> देखिए भाई, क्यू डैश के कारण लिख सकते हैं के क्यू डैश अपॉन त्रिज्या कितनी है? बी, तो के क्यू डैश अपॉन बी। और खुद के आवेश के कारण पृष्ठ पे जो होता है वही वो होगा K Q upon B equal to, calculate करना है हमें, क्यू डैश की वैल्यू रखिए यहां पर, क्यू डैश की वैल्यू रख देंगे तो ये हो जाएगा <coughs> minus K A Q upon B square plus K Q upon B. इसको अगर सॉल्व करना है तो आप एलसीएम लीजिए, एलसीएम लेंगे तो के क्यू तो आ गया कॉमन, यहां पर आपके पास मिलेगा आपको B minus A upon B square. देखिए ध्यान से, ये किसका विभव आया? ये आया आउटसाइड वाले गोले का विभव। दोनों का विभवांतर बाहर वाले गोले के विभव के बराबर ही होगा। तो हम यहां से बोल सकते हैं कि अब जो धारिता होगी वो होगी क्यू अपॉन डेल्टा वी, या फिर बोल सकते हो Q upon V out. Values रखेंगे तो यहां पर आपके पास क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, Q upon K Q B minus A upon B square. Q से क्यू कैंसिल होगा, के की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught, ये ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा four pi epsilon naught into B square भी ऊपर जाएगा, divide by B minus A. घबराइए मत, सब कुछ हम फेयर देखने वाले हैं, दोबारा से इसको पढ़ेंगे, ये सिर्फ समझने के लिए समझा रहा हूं पूरा का पूरा, मैं दोबारा समझेंगे इसको, एक बार फटाफट से रिवाइज करते हैं क्या किया यहां पर हमने। देखिए बाहर वा, अंदर वाले गोले को भूसंपर्कित किया, आवेश दिया बाहर वाले गोले को। जब ऐसा करेंगे तो हमें पता है अंदर वाले का विभव हो जाएगा शून्य, और शून्य विभव करने के लिए पृथ्वी अंदर वाले गोले को दे, दी, दे देगी मान लीजिए क्यू डैश आवेश, तो हम यहां पर लिख सकते हैं अंदर वाले गोले का विभव होगा के क्यू डैश अपॉन ए, और बाहर वाले आवेश के कारण होगा के क्यू अपॉन बी। कुल आवेश हो, कुल विभव होगा शून्य, तो हमने सबको जीरो के बराबर कर दिया। इसको सोल्व किया तो हमारे पास क्यू डैश की वैल्यू आएगी minus Q A upon B. ये हमने अंदर वाले गोले पे कितना आवेश आया ये कैलकुलेट किया सबसे पहले। अब देखिए बाहर कुछ इस तरीके का केस आपको देखने को मिलेगा इस केस में। अब यहां पर समझिए, ध्यान से समझिए कि भाई ये अंदर वाले गोले पे आवेश है minus Q A upon B, minus Q A upon B है तो बाहर वाले की आंतरिक सतह पर धनावेश आएगा क्योंकि प्रेरण होगा, और धनावेश आएगा तो यहां पर कुछ ऐसा आ जाएगा, और बाह्य पृष्ठ पे प्लस क्यू तो पहले ही था, अब कितना और आ गया होगा minus Q A upon B, प्रेरण के कारण अंदर वाली पृष्ठ पे आया होगा plus Q A upon B, बाहर चला गया होगा माइनस क्यू अपॉन बी, तो बाहर की पृष्ठ पे हो गया होगा Q minus Q A upon B. समझिए, सिर्फ दिक्कत आए तो दोबारा सुन लीजिए। अंदर वाले गोले पे आवेश आ गया है minus Q A upon B, A का मान बी से कम है, मतलब minus Q upon B Q से तो छोटा ही होगा परिमाण में। अब माइनस क्यू अपॉन बी है तो बाहर वाले गोले के आंतरिक पृष्ठ पर प्रेरण होगा प्लस क्यू अपॉन बी, और बाहर जाएगा माइनस क्यू अपॉन बी, और पहले से कितना आवेश है क्यू, तो बाह्य पृष्ठ पे कितना हो जाएगा Q minus Q upon B, मतलब ये कुछ धनात्मक आवेश बचेगा बाह्य पृष्ठ पे। तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे धनावेश से ऋणावेश की ओर एक जो विद्युत क्षेत्र है वो अंदर भी होगा, दोनों प्लेट, दोनों गोलों के बीच में भी होगा, इस तरीके से, क्योंकि हमें पता है ना धनावेश से ऋणावेश की ओर होती है विद्युत क्षेत्र की दिशा, कुछ इस तरीके से। और बाह्य पृष्ठ पर भी आवेश है तो विद्युत क्षेत्र बाहर भी होगा, कुछ इस तरीके से। इसका मतलब विद्युत क्षेत्र दोनों गोलों के बीच में भी है और बाहर भी है। पहले क्या हो रहा था पिछले केस में जब बाह्य गोले को भूसंपर्कित किया था कि दोनों गोलों के बीच में ही आपको विद्युत क्षेत्र मिल रहा था, यहां पे बीच में तो मिल ही रहा है, बाहर भी मिल रहा है। इसका मतलब ऊर्जा ज्यादा किसमें संचित हो रही है, इसके अंदर, तो धारिता किसकी ज्यादा होगी, इसकी, ऑब्वियस सी बात है। चलिए देखते हैं इसको आगे।
आगे देखिए इसमें, यहाँ पे आपने सॉल्व किया तो आपके पास धारिता का सूत्र क्या आया था अभी? अभी थोड़ी देर पहले हमने लिखा था पिछली स्लाइड में, वहाँ लिखा था, वो आया था हमारे पास four pi epsilon naught B square upon B minus A. Solve करके मैं आपको बता चुका हूँ, यह हमारे पास फाइनल फॉर्मूला आया था। तरीका हमने सेम यूज किया है दोनों क्वेश्चन, दोनों कंसेप्ट्स के लिए। यह फॉर्मूला आपको एज it is याद रखना है। इस फॉर्मूले को लाने का एक तरीका तो मैंने आपको सिखा दिया, इसको एक शॉर्ट मेथड से एक तरीके से और आप सोच सकते हैं, उससे भी यही आंसर आएगा। चलिए उस कंसेप्ट को समझते हैं। हमने क्या देखा कि जब बाह्य गोले को भूसंपर्कित कर रहे थे तो जितना भी विद्युत क्षेत्र था दोनों गोलों के बीच में था, बीच में ही था। तो उसका आंसर क्या आया था? उसका आंसर आया था, देखिए दोनों गोलों के बीच में ही था, तो यहाँ पर दोनों गोलों के बीच में है। और जब एक सिंगल गोला था तो पूरा का पूरा विद्युत क्षेत्र सतह से बाहर की ओर था, कुछ ऐसा केस था। अगर इन दोनों केसों को मिला दिया जाए तो जो अब सेकंड केस हमने पढ़ा है वही तो बन रहा है। ध्यान से समझिए, जब सबसे पहले याद कीजिए, सबसे पहले आपने सिंगल गोला लिया, सिंगल चालक गोला लिया, उसको आवेश दिया, पूरा आवेश कहां गया? पृष्ठ पे। पृष्ठ पे जब आवेश गया तो विद्युत क्षेत्र था पृष्ठ से अनंत की ओर, बाहर की ओर। जब से उसके बाद हमने गोलीय चालक पढ़ा, उसमें केस वन, जब बाह्य गोले को भूसंपर्कित कर रखा था, बाह्य गोले को भूसंपर्कित किया तो विद्युत क्षेत्र पहले गोले और दूसरे गोले दोनों गोलों के बीच में था, बाहर भी नहीं था अंदर भी नहीं था। सेकंड केस में दोनों के बीच में भी था और बाहर भी था। तो हम क्या बोल सकते हैं, सेकंड केस फर्स्ट वाले केस और सिंगल चालक वाले केस का समीशन है, दोनों को जोड़ दिया जाए तो ये सेकंड केस बन जाएगा। याद कीजिए, बाह्य गोले को भूसंपर्कित किया तो संधारित्र की धारिता का सूत्र क्या बना था? वो बना था four pi epsilon naught A B upon B minus A. मान लीजिए आपके पास एक गोला है, सिंगल गोला है जिसकी त्रिज्या है बी, तो उसकी धारिता आप क्या लिखते हैं? उसकी लिखेंगे धारिता four pi epsilon naught into B. अगर दोनों को जोड़ दिया जाए तो अब ये सेकेंड केस की धारिता बननी चाहिए। सॉल्व कीजिए, इसको जोड़िए तो आप यहां से देख सकते हैं four pi epsilon naught common आएगा, यहां पे आप लिख पाएंगे बी माइनस ए एलसीएम आ गया, यहां हो गया A B plus B square minus A B. A B से ए बी कैंसिल होगा, आपका आंसर आ जाएगा four pi epsilon naught B square upon B minus A.
याद कीजिए मैंने जो कंसेप्ट बताया था उससे भी यही आंसर आ रहा था आपका, यही आ रहा है। तो तरीका कोई सा भी हो सकता है, आपको फॉर्मूला याद रखना है। कंसेप्ट समझने के लिए जरूरी है ताकि हमारा कंसेप्ट क्लियर हो, मगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें फॉर्मूला अच्छे से याद होना चाहिए। अब कई बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि A B upon B minus A कब यूज करें, B square upon B minus A कब यूज करें। तो यहां पर लोगों का कंफ्यूजन ना हो, हम एग्जाम में फटाफट से इसका जवाब दे पाए, इसके लिए थोड़ा सा सोचने का तरीका, तरीका चेंज कीजिए। जब बाह्य गोले को भूसंपर्कित कर रहे हैं तो आप ऐसा सोचिए कि बाह्य गोले पे ताला लगा दिया आपने, बाह्य गोले पे अगर ताला लगा दिया तो विद्युत क्षेत्र बाहर निकल पाएगा क्या? अरे निकलेगा क्या? बाहर नहीं निकलेगा। विद्युत क्षेत्र कहां रह जाएगा? दोनों गोलों के बीच में बंद हो जाएगा, और दोनों गोलों के बीच में रह गया मतलब सीमित क्षेत्र में रह गया। सेकंड केस में क्या हुआ? ताला आपने लगा दिया अंदर वाले गोले पे, बाह्य गोले पे लगाया क्या? नहीं लगाया। इसका मतलब विद्युत क्षेत्र बाहर भी निकल जाएगा, और विद्युत क्षेत्र बाहर निकल गया इसका मतलब दोनों गोलों के बीच में तो है, बाहर भी है। तो धारिता किस केस में ज्यादा मिलेगी? जब ताला अंदर वाले गोले पे लगा हो, क्योंकि विद्युत क्षेत्र दोनों जगह है। कम किस केस में मिलेगी? जब ताला बाह्य गोले पे लगा हो, क्योंकि दोनों के बीच में होगा केवल। तो आप देख सकते हैं कि सेकंड वाले केस में और फर्स्ट वाले केस में डिफरेंस क्या है। Four pi epsilon naught upon B minus A तो दोनों में है, उसमें आ रहा था ए बी और यहां आ रहा है बी स्क्वायर। आप समझ सकते हैं कि बी स्क्वायर का मान ए बी से तो ज्यादा ही है। ऑब्वियस सी बात है, बी को बी से गुणा करो और बी को ए से गुणा करो, ए बी से कम है इसलिए बी स्क्वायर ए बी से तो ज्यादा ही है। तो धारिता उस केस में ज्यादा मिलेगी जहां पर विद्युत क्षेत्र ज्यादा स्टोर हो पा रहा है, दोनों गोलों के बीच में भी है और बाहर भी है। याद रखने का तरीका है, आप फटाफट सोच के जवाब दे पाएंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हमने देख लिया, इसको अच्छे से नोट कर लेते हैं। निकाय की कुल धारिता निकालनी है तो हमने इस गोले की लिख ली, इस फर्स्ट केस की लिख ली four pi epsilon naught A B upon B minus A, और सेकंड केस की लिख ली है four pi epsilon naught B, दोनों को जोड़ दिया तो हमारे पास ये आंसर आ गया है। हमने यही कैलकुलेट किया था। यहां पर नोट जो लगाने वाला पॉइंट है वो है जब कुछ ना दिया हो तो क्या करें। देखिए क्वेश्चन में आपसे बोल देगा एक गोलीय संधारित्र है, उसमें या तो बोलेगा बाह्य गोला भूसंपर्कित है या आंतरिक गोला भूसंपर्कित है, दोनों में से जो बोलेगा आप उसका सूत्र लगा के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जब कुछ ना दिया हो तो क्या करेंगे, उस केस में आप बाह्य गोला भूसंपर्कित मानिए, फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। तो इस बात का ध्यान रखें, नोट लगा लीजिए, बहुत काम का पॉइंट है। चलिए इसी के साथ हम एक क्वेश्चन से आगे इसको और रिवाइज करेंगे, कंसेप्ट और स्ट्रॉन्ग करेंगे। क्वेश्चन देखिए क्या है और इसको फटाफट से पॉज करके खुद सॉल्व करना स्टार्ट कीजिए। यहां बोला गया है गोलीय संधारित्र की धारिता क्या होगी यदि इसकी आंतरिक तथा बाह्य त्रिज्याएं क्रमशः एक मीटर और एक पॉइंट जीरो जीरो एक मीटर हो तो।
कर लिया आपने, फटाफट से सॉल्व किया। अब इसका एक्सप्लेनेशन समझते हैं। हमसे बोला है गोलीय संधारित्र की धारिता क्या होगी। यहाँ हमें कुछ नहीं बताया गया कि बाह्य गोला भूसंपर्कित है या आंतरिक गोला। तो जब कुछ ना कहा जाए तो क्या मानना है, हमेशा कुछ ना कहा जाए तो बाह्य गोला भूसंपर्कित मानना है, मैंने बोला था। अब बाह्य गोले पे ताला लगा दिया तो विद्युत क्षेत्र कहाँ होगा, दोनों गोलों के बीच में ही होगा, बाहर नहीं निकल पाएगा। दोनों गोलों के बीच में रह गया, इसका मतलब धारिता कम वाली आएगी, कौन सी आएगी, बी स्क्वायर वाली या ए बी वाली, हमें पता है ए बी वाली। तो धारिता का सूत्र क्या लिख सकते हैं, धारिता देखिए अब यहाँ पर बाह्य गोले की त्रिज्या ये है, आंतरिक की ये है, तो आप बोल सकते हैं बी की वैल्यू दे रखी है आपको 1.001 मीटर, ए की वैल्यू दे रखी है 1 मीटर। तो यहाँ पे आप धारिता का सूत्र क्या लगाएँगे, वो लगाएँगे 4 pi epsilon naught A B upon B minus A. कोई प्रॉब्लम इसमें? 4 पाई एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू आप क्या रख सकते हैं, वो रख सकते हैं one upon nine into ten to the power nine. A की value one into one point zero zero one upon one point zero zero one minus one. चमका कुछ कुछ। यहाँ पे आप लिख सकते हैं इसको ten to the power minus three, sorry यहाँ पे आप देखिए इसको सॉल्व करेंगे हम आगे तो ये बन जाएगा हमारे पास one upon nine into ten to the power nine into one point zero zero one upon zero point zero zero one. Point से पॉइंट चला जाएगा, ऊपर भी बचा, ऊपर बचा 1001, नीचे बचा 1। तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं 1001 upon nine into ten to the power minus nine, नीचे हो गया आपके पास 1। सॉल्व करेंगे इसको तो ये बन जाएगा आपके पास आंसर। इस तरीके से दे सकते हैं आप, या फिर आप इसको डिवाइड कर दीजिए 1001 को 9 से, तो यहाँ होगा one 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 point one into ten to the power minus nine. ये क्या मिला आपको, फेरेड। हमें पता है धारिता का सूत्र होता है, धारिता की इकाई होती है फेरेड में। तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होगा हमारा। देखिए यहाँ पर सॉल्व किया है four pi epsilon naught A B upon B minus A से। यहाँ पे सॉल्व करने पे वही वैल्यूज रखी हैं, आंसर आ रहा है one point one into ten to the power minus nine. हमारा आंसर आया था triple one point one into ten to the power minus nine. अगर पॉइंट को दो पॉइंट दो अंक इधर सरका दिया जाए तो हम इसको लिख सकते हैं one point one one into ten to the power minus seven farad. इसमें भी कोई त्रुटि नहीं है। तो आप इस तरीके से कीजिए, एक ही बात है, आंसर वही आ रहा है, सॉल्व करने का अपना तरीका है। कुछ ना कहा जाए तो हम बाह्य गोले को ही भूसंपर्कित मानते हैं। तो बड़ा इजी सा क्वेश्चन था, सिर्फ कैलकुलेशन है और वो भी बहुत टफ नहीं है। चलिए इसी के साथ एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं। इसको फटाफट से ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत मजा आएगा इसको करने में, आपको एक बार खुद ट्राई कीजिए। इस क्वेश्चन में कहा गया है यदि गोलीय संधारित्र के आंतरिक गोले को भूसंपर्कित करने पर उसकी धारिता 0.3 माइक्रोफैराड है, यदि आंतरिक तथा बाह्य गोले, गोलों के मध्य की दूरी एक मिलीमीटर हो तो बाह्य त्रिज्या का मान बताओ। आंतरिक गोले की आपको, आंतरिक गोले को क्या किया हुआ है, भूसंपर्कित, धारिता कितनी दी हुई है, 0.3 माइक्रोफैराड। दोनों गोलों के मध्य की दूरी, दूरी दी हुई है वन एम एम। अच्छा, दोनों गोलों के मध्य की दूरी का मतलब क्या है? पहले गोले से चले दूसरे गोले तक ये दूरी होती कितनी है, बी माइनस ए। याद रखिए दोनों गोलों के मध्य की दूरी कितनी है, बी माइनस ए। कितनी दी हुई है, ये दी हुई है वन मिलीमीटर, मतलब इसको लिख सकते हैं दस की घात माइनस तीन मीटर। इस तरीके से हमें याद है, हमें हर एक वैल्यू को ऐसा इकाई में ही रखना है। तो बी माइनस ए दे रखा है हमें क्वेश्चन में और धारिता दे रखी है, इसको आप लिख सकते हैं तीन इंटू दस की घात माइनस सात फेरेड। भाई दस की घात माइनस छह ही है, पॉइंट हटाएँगे तो दस की घात माइनस एक और आएगा, तो दस की घात माइनस सात फेरेड। अब यहाँ पे हमें बोला गया है, सीधा सीधा बोल दिया आंतरिक गोला भूसंपर्कित है, तो धारिता का सूत्र क्या लगाएँगे, धारिता का सूत्र लगाएँगे, सॉरी भावनाओं में बह गए, धारिता का सूत्र लगाएँगे four pi epsilon naught B square upon B minus A. धारिता की वैल्यू दे रखी है आपको तीन इंटू दस की घात माइनस सात, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट की value one upon nine into ten to the power nine into B square, हमें बी की वैल्यू पता नहीं है, बी माइनस ए दे रखा है आपको दस की घात माइनस तीन। सॉल्व करेंगे तो दस की घात माइनस नौ, दस की घात नौ और दस की घात माइनस तीन, दस की घात छह बचेगा। दस की घात छह को इधर गुणा कर देंगे तो आप आपके पास मिल जाएगा बी स्क्वायर इक्वल टू नौ इंटू तीन सत्ताईस इंटू दस की घात छह इंटू दस की घात माइनस सात, तो ये बन जाएगा दस की घात माइनस एक। तो आप लिख सकते हैं B square equal to two point seven, तो बी मतलब अंडर रूट टू पॉइंट सेवन। ये वैल्यू आप सॉल्व कर सकते हैं। कैसे करेंगे भाई, अंडर रूट टू की वैल्यू होती है one point four one four, root three की वैल्यू होती है one point seven three two, इसका मतलब one point four, one point seven three two के कुछ बराबर, के बीच में ही आएगी। या फिर ऐसे समझ सकते हैं कि ये रूट थ्री से कम है, रूट थ्री से कम है और रूट थ्री होती है वन पॉइंट सेवन, तो वन पॉइंट सेवन से कुछ कम आंसर आना चाहिए, तो आपका लगभग आंसर जो मिलेगा वो मिलेगा वन पॉइंट सिक्स फाइव।
याद रखें मीटर में मिलेगा, आपने सब कुछ मीटर में यूज किया है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप देख सकते हैं, जो भी आंसर 1.7 से जस्ट कम आ रहा हो वहाँ पे आप इसको आंसर को टिक कर सकते हैं। देखते हैं इसका फेयर सॉल्यूशन किस तरीके से दिया हुआ है। वो है capacitance C equal to four pi epsilon naught B square upon B minus से सूत्र लगाया है, वैल्यू रख दी है आपने, सेम उसी तरीके से सॉल्व किया हुआ है। रूट टू पॉइंट सेवन की वैल्यू आपने निकाल ली है 1.65। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है बेटा सर्वसम आवेशित छोटी बूंदों को मिलाना। इसमें हम कर, करने क्या वाले हैं, सर्वसम बूंदें होंगी, मतलब आइडेंटिकल बूंदें होंगी या एक जैसी आवेशित बूंदें होंगी, उनको मिलाकर हम बड़ी बूंद में कन्वर्ट करेंगे। जैसे मान लीजिए छोटी-छोटी एन बूंदें हैं आपके पास, इस तरीके से इनको मिलाकर आप एक बड़ी बूंद में कन्वर्ट करने जा रहे हैं। अगर इनको मिलाकर बड़ी बूंद में कन्वर्ट कर दिया जाए तो क्वेश्चन किस तरीके से बनेंगे, उनको सॉल्व कैसे करेंगे, ये हम देखने वाले हैं आज। या फिर इसका रिवर्स भी पूछा जा सकता है कि एक बड़ी आवेशित बूंद है, इसको तोड़कर छोटी-छोटी बूंदों में कन्वर्ट किया तो उसके इसमें क्वेश्चन किस तरीके से बनेंगे वो भी हम देखेंगे। जैसे यहाँ पर देखते हैं, मान लीजिए कि एन छोटी-छोटी बूंद हैं आपके पास और हर एक छोटी बूंद के लिए जो त्रिज्या है वो है स्मॉल are, हर एक छोटी बूंद के ऊपर आवेश है स्मॉल क्यू और हर एक छोटी बूंद की धारिता है सी एस, एस मतलब स्मॉल, छोटी बूंद की बात कर रहे हैं इसलिए। या फिर छोटी बूंद के ऊपर जो पृष्ठीय आवेश घनत्व है वो है सिग्मा, विद्युत क्षेत्र है ई और विभव है वी। तो बड़ी बूंद के लिए उसकी त्रिज्या होगी कैपिटल आर, आवेश होगा कैपिटल क्यू, धारिता होगी सी बी, बी मतलब बिग बड़ी बूंद, पृष्ठीय आवेश घनत्व होगा सिग्मा बी मतलब बड़ी बूंद के लिए पृष्ठीय आवेश घनत्व, और जो विद्युत क्षेत्र होगा वो होगा ईबी, विभव होगा वीबी। इन सब के और इन सब के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन आने वाला है, वो हमसे पूछा जा सकता है। हमसे बोल देगा एन बूंदे हैं, एन की वैल्यू आपको दे सकता है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कुछ भी दे देगा आपको, और बोल देगा कि भाई अगर छोटी बूंद के लिए धारिता इतनी है तो बड़ी बूंद की कितनी होगी, या छोटी बूंद के लिए पृष्ठीय आवेश घनत्व इतना है तो बड़ी बूंद के लिए क्या होगा, या बड़ी बूंद के लिए आपसे विद्युत क्षेत्र दे देगा, छोटी बूंद के लिए क्या होगा विद्युत क्षेत्र ये आपसे पूछ लेगा, या विभव देकर विभव पूछ सकता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जा सकते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछेगा आपसे। अब जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आएँगे, हमें दो तरीके के नियम का यूज करना है क्वेश्चन सोल्व करने के लिए। क्वेश्चन कोई सा भी आ जाए इनमें से, हम तरीका एक ही रखेंगे। क्या लॉजिक लगा सकते हैं यहाँ पे हम? हम बोल सकते हैं कि आवेश हर एक छोटी बूंद के पास है स्मॉल क्यू, तो एन बूंदों के पास कुल आवेश कितना रहा होगा? एन बूंदों के पास कुल आवेश हो गया होगा एन इंटू स्मॉल क्यू, और इन सबको मिलाकर बड़ी बूंद में बदल दिया तो बड़ी बूंद के पास भी इतना ही आवेश होगा। तो हम बोल सकते हैं कि बड़ी बूंद के पास जो आवेश होगा कैपिटल क्यू, उसका मान एन इंटू स्मॉल क्यू के बराबर ही होगा। तो हम यहाँ पर आवेश संरक्षण का सिद्धांत लगा सकते हैं।
एक और बात हम सोच सकते हैं यहाँ पे कि आयतन भी तो संरक्षित रहेगा। एक छोटी बूंद का आयतन होगा चार बटा तीन पाई स्मॉल आर क्यूब, क्योंकि जो बूंद है उसका आकार होगा गोलाकार, तो हम गोले का सूत्र लगा सकते हैं, गोले के आयतन का सूत्र चार बटा तीन pi small R cube. N बूंदे हैं तो कुल आयतन होगा एन इंटू चार बटा तीन पाई स्मॉल आर क्यूब, और ये कुल आयतन बड़ी बूंद के आयतन के बराबर हो सकता है। तो हम यहाँ पर आयतन संरक्षण का भी सिद्धांत यूज करेंगे। इन दोनों सिद्धांतों की हेल्प से हमें दो समीकरणें मिलेंगी और इन दोनों समीकरणों की मदद से हम सारे क्वेश्चन कर सकते हैं, कोई सा भी क्वेश्चन आ जाए। देखिए किस तरीके से करना है इनको। सबसे पहले हम यूज करेंगे आवेश संरक्षण का सिद्धांत। तो एन बूंदों के पास कुल आवेश होगा एन इंटू स्मॉल क्यू, और बड़ी बूंद का आवेश है कैपिटल क्यू, तो कैपिटल क्यू को हमने एन इंटू स्मॉल क्यू के बराबर कर दिया। सेकंड देखिए, सेकंड है आयतन संरक्षण। एक बूंद का आयतन है चार बटा तीन pi small R cube, N बूंदों का होगा एन से गुणा कर दिया और ये बड़ी बूंद के आयतन के बराबर कर दिया। हम देख सकते हैं चार बटा तीन से चार बटा तीन कैंसिल होगा, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर बचेगा एन स्मॉल आर क्यूब बराबर कैपिटल आर क्यूब। दोनों तरफ घनमूल ले लेते हैं तो हमें यहाँ पर रिलेशन मिल जाएगा कैपिटल आर बराबर एन की घात एक बटा तीन स्मॉल are, ये हमें रिलेशन मिल जाएगा। देख सकते हैं इन दोनों से हमारे पास दो रिलेशन आ गए, एक आ गया त्रिज्याओं के बीच में, एक आ गया आवेश के बीच में। आवेश का रिलेशन तो यही है Q equal to N Q, और त्रिज्या का रिलेशन है कैपिटल आर बराबर एन की घात एक बटा तीन स्मॉल are. इन दोनों रिलेशन की मदद से हम ये सारे रिलेशन सॉल्व कर सकते हैं। देखिए किस तरीके से करेंगे, चेक करते हैं। मान लीजिए आपको छोटी बूंद की धारिता दे रखी है सी और बड़ी बूंद की धारिता आपसे पूछता है और बूंदों की संख्या दे दी आपको एन, एन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, तो ये रिलेशन कैसे आएगा इसको समझते हैं। हमें पता है धारिता का सूत्र होता है चार बटा four pi epsilon naught into R, यही होता है क्या भाई? और यहाँ पे इस रिलेशन की मदद से हम बोल सकते हैं कि जो धारिता होगी वो समानुपाती होगी आर के। इसका मतलब बोल सकते हो आप कि जो बड़ी बूंद की धारिता होगी बटा छोटी बूंद की धारिता बराबर होगा बड़ी बूंद की त्रिज्या बटा छोटी बूंद की त्रिज्या। कोई दिक्कत इसमें? यहाँ पे बड़ी बूंद की त्रिज्या कितनी है? बड़ी बूंद की त्रिज्या है कैपिटल आर, और कैपिटल आर की जगह लिख सकते हैं एन की घात एक बटा तीन स्मॉल are, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं एन की घात एक बटा तीन स्मॉल are बटा आर. ये हो गया आपके पास बड़ी बूंद की धारिता बटा छोटी बूंद की धारिता। आर से आर कैंसिल होगा तो अब यहाँ से रिलेशन आ जाएगा बड़ी बूंद की धारिता बराबर एन की घात एक बटा तीन छोटी बूंद की धारिता। ये पहला रिलेशन क्लियर हुआ हमारा। इस तरीके से इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं।
देखिए सेकंड रिलेशन समझने की कोशिश करते हैं बेटा। सेकंड रिलेशन है हमारा धारिता, पृष्ठीय आवेश घनत्व के बीच में। पृष्ठीय आवेश घनत्व कैसे समझेंगे, इसको देखते हैं। पृष्ठीय आवेश घनत्व होता है सिग्मा। सिग्मा को आप लिख सकते हो Q upon four pi R square. भाई आवेश बटा पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसी को तो कहा जाता है पृष्ठीय आवेश घनत्व, एकांक क्षेत्रफल पर उपस्थित आवेश। तो आप यहां से बोल सकते हैं सिग्मा इज प्रोपोर्शनल टू होगा Q upon are square. तो अब यहां पे यह भी लिख सकते हैं कि बड़ी बूंद का आवेश घनत्व बटा छोटी बूंद का आवेश घनत्व बराबर बड़ी बूंद का आवेश बटा छोटी बूंद का आवेश इंटू छोटी बूंद की त्रिज्या का स्क्वायर बटा बड़ी बूंद की त्रिज्या का स्क्वायर। भाई देखिए त्रिज्या के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है और आवेश के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं। अच्छा, कैपिटल क्यू की जगह क्या लिखेंगे, एन टू स्मॉल क्यू, और कैपिटल आर की जगह लिखेंगे एन की पावर एक बटा तीन स्मॉल are. इसको आगे सॉल्व करते हैं तो यहां हो जाएगा एन स्मॉल क्यू बटा स्मॉल क्यू, यहां पर होगा स्मॉल आर स्क्वायर और नीचे स्क्वायर करेंगे तो यहां हो जाएगा एन की घात दो बटा तीन स्मॉल आर स्क्वायर. देखिए ध्यान से, इन दोनों रिलेशन का ही यूज किया है हमने। यहां पे स्मॉल क्यू से स्मॉल क्यू कैंसिल होगा, स्मॉल आर स्क्वायर से स्मॉल आर स्क्वायर कैंसिल होगा। तो आप इसको लिख सकते हैं एन की घात एक तो ऊपर है, नीचे हो गया एन की घात दो बटा तीन, तो इसको आप लिख देंगे एन की घात एक माइनस दो बटा तीन। एन की घात एक माइनस दो बटा तीन कितना होगा बेटा, ये हो जाएगा एन की घात एक बटा तीन। ये वैल्यू आ रही है बड़ी बूंद का आवेश घनत्व बटा छोटी बूंद का आवेश घनत्व। तो यहां से आप लिख सकते हैं बड़ी बूंद का जो आवेश घनत्व होगा ये है बड़ी बूंद का आवेश घनत्व बटा छोटी बूंद का आवेश घनत्व। तो बड़ी बूंद का आवेश घनत्व होगा छोटी बूंद एन की घात एक बटा तीन छोटी बूंद का आवेश घनत्व, और यहां पर भी यही रिलेशन आया है। तो इस तरीके से हमने आवेश घनत्व के बीच में भी रिलेशन निकाल लिया। इसी तरीके से आप विद्युत क्षेत्र के बीच में भी रिलेशन बता सकते हैं, या फिर आप इसका एक और तरीके से यूज कर सकते हैं कि विद्युत क्षेत्र का सूत्र होता है सतह पे सिग्मा बटा एप्सिलॉन नोट। क्या होता है सतह पे विद्युत क्षेत्र का सूत्र? सिग्मा बटा एप्सिलॉन नोट। इसका मतलब विद्युत क्षेत्र सिग्मा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब जो रिलेशन सिग्मा में आया है वही रिलेशन तो विद्युत क्षेत्र में भी आएगा। तो हम यहां पर ये रिलेशन डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। थर्ड नेक्स्ट है हमारे पास विभव। विभव का सूत्र होता है बेटा, विभव का सूत्र क्या होता है, के क्यू बाई आर. तो हम यहां पर बोल सकते हैं कि V is proportional to होगा Q by are के। तो अब यहां पे बोल सकते हैं बड़ी बूंद का विभव बटा छोटी बूंद का विभव बराबर बड़ी बूंद का आवेश बटा छोटी बूंद का आवेश इंटू छोटी बूंद की त्रिज्या बटा बड़ी बूंद की त्रिज्या। अब कैपिटल क्यू की जगह यहां पर लिखेंगे आप एन इंटू स्मॉल क्यू बटा small Q into capital R की जगह क्या लिखेंगे, एन की घात एक बटा तीन स्मॉल are. Q से क्यू कैंसिल होगा, आर से आर कैंसिल होगा, यहां बचेगा एन ऊपर और नीचे होगा एन की घात एक बटा तीन। तो आप इसको लिख सकते हैं एन की घात एक माइनस एक बटा तीन, मतलब ये हो गया एन की घात दो बटा तीन। तो जो विभव होगा बड़ी बूंद का वो एन की घात दो बटा तीन गुना हो जाएगा छोटी बूंद के विभव से। तो इस तरीके से आप विभव का सूत्र भी बता सकते हैं। तो आपके पास मैंने आपको समझा दिया कि कोई भी क्वेश्चन आ जाए तरीका यही रखना है, इन्हीं दोनों रिलेशन का आप यूज कर रहे हैं हर बार क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। तो जब भी कोई क्वेश्चन पूछा जाए जाएगा इनमें से आप यही रिलेशन यूज करेंगे इन दोनों का, और आप क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो बेटा ये आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे एन की वैल्यू अलग-अलग दे सकता है क्वेश्चन में, एन की वैल्यू हो सकता है आठ दे दे, सत्ताईस दे दे, इक्यासी दे दे या चौसठ दे दे, कुछ भी वैल्यू दे देगा। आप एन की वैल्यू रखेंगे क्वेश्चन आसानी से सॉल्व होते चले जाएंगे। इसमें बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं है। हम अभी एक क्वेश्चन भी करके देखेंगे इसका। इसके बाद जो नेक्स्ट है उसको आप देखिए। नेक्स्ट हमसे यहां पर एक छोटा सा पॉइंट है, इसको समझिए, काम का पॉइंट है। यहां पर लिखा हुआ है जब साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाता है, कोष्टक में लिखा है धनावेशित या ऋणावेशित, कोई सा भी आवेश दे दीजिए आप, धनावेशित भी कर सकते हैं ऋणावेशित भी कर सकते हैं, तो उसका आकार या त्रिज्या कुछ बढ़ जाता है। भाई मान लीजिए कोई साबुन का बुलबुला है और प्रारंभ में वो उदासीन है, मैंने उसको कुछ आवेश दे दिया, धनावेश भी दे सकता हूं ऋणावेश भी दे सकता हूं। जब आवेश दिया तो क्या होगा, उसका आकार कुछ बढ़ जाएगा। अरे बेटा क्यों बढ़ रहा है इसका आकार, सोचो थोड़ा ध्यान से। जितना भी हम इसको आवेश देंगे और पूरा आवेश समान, समान, अ, प्रकृति का ही होगा। पूरा धनावेश दिया तो पूरा ही धनावेश है, ऋणावेश दिया तो पूरा ही ऋणावेश है, और सभी धनावेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे आकर्षित, प्रतिकर्षित, या सभी ऋणावेश हैं तो सभी वो भी एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, तो सबके बीच में प्रतिकर्षण होगा, तो सभी दूर जाना चाहेंगे, दूर जाना चाहेंगे तो सतह बाहर की ओर खींचेगी, इसका मतलब पूरी पृष्ठ पे एक तनाव उत्पन्न होगा और पूरी पृष्ठ पे एक, अ, दाब उत्पन्न होगा, जिसे आप स्थिर विद्युत दाब भी कहते हैं। तो उस पे बाहर की ओर एक दबाव उत्पन्न हो रहा है, बाहर की ओर एक बल लग रहा है, इसलिए उस बुलबुले का आकार, उस साबुन के बुलबुले का आकार कुछ बढ़ जाएगा। हमेशा बढ़ेगा, धनावेश दोगे तो भी बढ़ेगा और ऋणावेश दोगे तो भी बढ़ेगा। और इसके बाद एक और पॉइंट ध्यान से समझिए, धनावेशित करने पर द्रव्यमान कम होता है और ऋणावेशित करने पर द्रव्यमान बढ़ता है। ऐसा क्यों? धनावेशित करने पर द्रव्यमान कम हो रहा है, ऋणावेशित करने पर बढ़ रहा है। बेटा आपने पढ़ा है कि किसी भी वस्तु को आवेशित करने के लिए हम क्या करते हैं, या तो उस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकालते हैं या उस वस्तु में इलेक्ट्रॉन डालते हैं।
तो उसी तरीके से अगर एक साबुन के बुलबुले को आपने आवेशित किया, मान लीजिए उसने उसको आप, आपने उसको धनावेशित किया, तो हम धनावेशित कर रहे हैं तो प्रोटॉन तो देंगे नहीं, हम क्या करने वाले हैं, उसमें से इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने वाले हैं। अगर उसमें से मैं इलेक्ट्रॉन निकाल रहा हूँ तो प्रारंभ में क्या था, उस बुलबुले में जितने प्रोटॉन थे उतने ही इलेक्ट्रॉन थे, तो वो उदासीन था। अब मैंने कुछ इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिए तो अब उसमें प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन से तो ज्यादा होगी, प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन से ज्यादा होगी तो उसका, उसका आवेश कौन सा हो जाएगा, धनावेश। तो धनावेश करने के लिए हमने क्या किया, इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकाला। इलेक्ट्रॉन के पास द्रव्यमान होता है क्या? होता है, बहुत कम होता है, मगर द्रव्यमान होता तो है। इसका मतलब हमने द्रव्यमान बुलबुले से बाहर निकाला तो उसके ऊपर धनावेश आया। अच्छा, द्रव्यमान बाहर निकाला तो बुलबुले का द्रव्यमान बढ़ेगा या कम होगा? ऑब्वियस सी बात है, कम ही होगा। अच्छा, ऋणावेश देना है उस बुलबुले को तो क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन डालेंगे। इलेक्ट्रॉन डालेंगे इसका मतलब द्रव्यमान दे रहे हैं, द्रव्यमान दे रहे हैं इसका मतलब उसका द्रव्यमान बढ़ जाएगा। तो ये दो पॉइंट इन्हीं बातों को बता रहे हैं। ये बेसिक जनरल नॉलेज के पॉइंट है, आपको याद रखना है कि भाई आवेश दोगे किसी भी बुलबुले को, कोई सा भी आवेश दो, धनावेश ऋणावेश, तो उसका आकार बढ़ेगा, डेफिनेटली बढ़ेगा। अगर धनावेश दोगे तो उसका द्रव्यमान बढ़ेगा कम होगा? कम होगा। धनावेश दोगे तो कम होगा, ऋणावेश दोगे तो बढ़ जाएगा। अच्छा, ये द्रव्यमान में अंतर बहुत ज्यादा आने वाला है क्या? बहुत ज्यादा नहीं आएगा, थोड़ा सा ही अंतर आएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान क्या होता है, बहुत जरा सा, इसलिए इसके द्रव्यमान में अंतर थोड़ा सा आएगा, मगर आएगा जरूर। तो इन बातों का ध्यान रखिए। ये हमारा पॉइंट कन्वर्ट हुआ, हुआ। इसके बाद हम एक क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन में बोला गया है सत्ताईस सत्ताईस आवेशित पानी की बूंदें जिनमें प्रत्येक की त्रिज्या दस की घात माइनस तीन मीटर तथा आवेश दस की घात माइनस बारह कूलाम है को मिलाकर एक बड़ी बूंद बनाती है। बड़ी बूंद के विभव की गणना करो। सत्ताईस छोटी छोटी बूंदों को मिलाकर हम बड़ी बूंद बना रहे हैं, तो बड़ी बूंद के जो विभव होगा उसकी आपको गणना करनी है। देखिए, छोटी बूंद का आवेश कितना गिवन है हमें, छोटी बूंद का आवेश है दस की घात माइनस बारह कूलाम, छोटी बूंद की त्रिज्या है दस की घात माइनस तीन मीटर। हमें, मैंने बोला था क्वेश्चन कोई भी आ जाए आपको दो नियम लगाने हैं, आवेश संरक्षण करना है और आयतन संरक्षण करना है। तो मुझे बताइए बड़ी बूंद का जो आवेश होगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा एन इंटू स्मॉल क्यू, मतलब सत्ताईस इंटू दस की घात माइनस बारह कूलाम। कूलाम में दिया हुआ है आवेश तो वही लिखना है। और दूसरा क्या करना है आपको, दूसरा आपको यहाँ पे आयतन संरक्षण भी लगाना है। तो आयतन संरक्षण, बड़ी बूंद का आयतन कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा चार बटा तीन पाई कैपिटल आर क्यू बराबर सत्ताईस छोटी बूंदों का आयतन सत्ताईस into four by three pi small R cube लिख सकते हैं सर।
Four by three pi, four by three pi से कैंसिल हो जाएगा, कैपिटल आर इक्वल टू आ जाएगा, घनमूल लेंगे तो सत्ताईस का घनमूल कितना होता है, सत्ताईस का घनमूल होगा बेटा तीन इंटू are, ये बड़ी बूंद की त्रिज्या हो गई। छोटी बूंद की त्रिज्या थी दस की घात माइनस तीन, तो बड़ी बूंद की हो गई तीन इंटू दस की घात माइनस तीन मीटर। तो ये त्रिज्या भी मिल गई आपको, त्रिज्या मिल गई, आवेश मिल गया। अब बड़ी बूंद का विभव ही तो निकालना है। बड़ी बूंद का विभव कैसे आएगा भाई, वो हो जाएगा, विभव का सूत्र पता है क्या, बड़ी बूंद का विभव होगा K Q by capital R, K की value nine into ten to the power nine, capital Q कितना आया है, वो आया है सत्ताईस इंटू दस की घात माइनस बारह बटा आर की वैल्यू तीन इंटू दस की घात माइनस तीन, तीन से सत्ताईस कैंसिल होगा नौ बार, नौ इंटू नौ हो जाएगा आपके पास इक्यासी इंटू दस की घात नौ है, दस की घात माइनस बारह मतलब दस की घात माइनस तीन बचा, और दस की घात माइनस तीन नीचे भी है तो कैंसिल हो जाएगा, तो हम लिख देंगे दस की घात एक, सॉरी कैंसिल हो गया, तो ये बचा आपके पास एक, मतलब आपके पास आंसर क्या रहा है इक्यासी वोल्ट। तो ये आपका फाइनल आंसर आया है कि बड़ी बूंद का विभव कितना होगा, इक्यासी वोल्ट होगा। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं करनी है, ध्यान से क्वेश्चन सॉल्व करना है। कोई भी क्वेश्चन आ जाए, ये दो आप संरक्षण के नियम लगाइए, उससे क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, आराम से हो जाएगा। आपको आवेश निकालना है, त्रिज्या निकालनी है, क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। देखिए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। सबसे पहले हमने बड़ी बूंद का आयतन बराबर एन छोटी बूंदों का आयतन कर दिया। बड़ी बूंद का आयतन है फोर बटा चार बटा तीन pi R cube into N into चार बटा तीन पाई स्मॉल आर क्यूब. यहां से आपके पास रिलेशन आ गया, बड़ी बूंद का आयतन into equal to three into small R. यहां से आपने सूत्र लगा दिया, आवेश संरक्षण से आपने आवेश निकाल लिया, आवेश हो गया सत्ताईस इंटू दस की घात माइनस बारह, कैपिटल क्यू की वैल्यू, वैल्यू रखिए सॉल्व करने पे, यहाँ पे आंसर आ रहा है इक्यासी वोल्ट। इस तरीके से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। तरीका याद रखिए, दो संरक्षण के नियम लगाने हैं, आवेश संरक्षण करना है, आयतन संरक्षण करना है, क्वेश्चन सारे हो जाएंगे जब भी बूंदों को तोड़ा जाएगा या जोड़ा जाएगा, इस तरीके के। तो उम्मीद है ये आपको समझ में आया होगा।